नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सावन के महीने में भोलेनाथ के मंदिरों में श्रद्धालुओं की लंबी कतार होती है। मान्यता है कि भगवान शिव सावन के महीने में स्वयं धरती पर आकर ब्रह्मांड का संचालन करते हैं। तो शिवलिंग पर रुद्राभिषेक करने और भोलेनाथ की प्रिय वस्तु अगर उनको अर्पित किया जाए तो मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। तो श्रावण के महीने में वो कौन सी पांच प्रमुख वस्तुएं हैं? वैसे तो चौदह चीजें शिवजी को चढ़ाने का विधान है, तो चलिए जानते हैं विस्तार से, ताकि जीवन में रोग मिटे, कष्ट मिटे, शत्रु से मुक्ति मिले, पाप का नाश हो, धन वैभव की प्राप्ति हो, पुत्र आरोग्य प्रदान हो और सुबुद्धि प्राप्त हो, प्रेम वाहन भवन सुख बढ़े। तो सबसे पहली बात कि शिवजी को आप क्या अर्पित करें, तो हम विस्तार से समझते हैं। अगर आप जल अर्पित करते हैं, जो कि करना ही है, तो आपके जीवन में शांति आती है। कुसा घास जल वाले लोटे में डालकर अभिषेक करें तो पितृदोष समाप्त होते हैं। दही से अभिषेक करने से भवन वाहन का सुख मिलता है। गन्ने के रस से अभिषेक करने से लक्ष्मी प्राप्ति होती है। शहद से अभिषेक करने से धन वृद्धि होती है और अगर गंगा जल से अभिषेक करें तो मोक्ष मिलती है। इत्र से अभिषेक करें तो रोग नष्ट होते हैं। दूध से अभिषेक करें तो पुत्र प्राप्ति होती है। गंगा जल से तो ज्वर यानी कि आपकी बीमारी भी ठीक होती है। जल में अगर पीपल के पत्ते, पांच पीपल के पत्ते डालकर अभिषेक करें तो स्वास्थ्य अच्छा रहता है। दूध में चीनी डालकर, मिश्री डालकर अभिषेक करें तो शुद्ध सुबुद्धि आती है। विद्यार्थियों को करना चाहिए, बच्चों की माताओं को करना चाहिए। घी से अभिषेक करने से वंश विस्तार होता है और सरसों के तेल से अभिषेक करने से रोग मिटते हैं, शत्रु का नाश होता है। शहद से अभिषेक करने से पापों का क्षय होता है। कच्चा चावल चढ़ाएं तो धन संपत्ति बढ़ती है। एक मुट्ठी चावल जरूर अर्पित कीजिएगा। काला तिल अर्पित करें तो पापों का नाश होता है। जौ अर्पित करें तो लंबी परेशानियां समाप्त होती है। गेहूं अर्पित करने से पुत्र की प्राप्ति होती है और साथ ही अगर दूध में चीनी डालकर चढ़ाएं तो बच्चों का मस्तिष्क तेज होता है। अब देखिए, अगर आप घी अर्पित करते हैं तो शारीरिक दुर्बलता भी इससे समाप्त हो जाता है। समी के पत्ते अर्पित किए तो समस्त तरह के दुखों का नाश होता है। अगर शिवलिंग पर आंकड़े के पुष्प अर्पित करें तो सांसारिक बाधाओं से मुक्ति मिलती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो शिवलिंग पर ये थी महिमा। कुछ ऐसी वस्तुएं जो शिव जी को सबसे ज़्यादा प्रिय है। आप अपनी मनोकामना के अनुसार ही वस्तुओं को अर्पित कीजिए। वैसे तो शिव जी को दालें भी अर्पित की जाती है। दाल यानी चना का दाल, कहते हैं सारे दुख मिट जाते हैं। अरहर का दाल या अरहर का पत्ता अर्पित करें तो धन, ऐश्वर्य, सुख, समृद्धि बढ़ती है। हरा मूंग अर्पित करें तो जीवन की तकलीफें समाप्त हो जाती है, मन की मुराद पूरी होती है। और गेहूं तो अर्पित करने से संतान प्राप्ति होता है। हम आपसे विदा लेते हैं, धन्यवाद।